यहाँ से अमेरिका जाना चाहें तो कौन मेरा वीजा बनाएगा, कौन मेरा सामान चढ़ाएगा, एरोप्लेन कहाँ से मिलेगा, टैक्सी कहाँ से मिलेगी, कितने स्टॉपेज में रुकना पड़ेगा, खाने में क्या खाएंगे, वहां जाके क्या करेंगे। So much of planning just going America. अजी अमेरिका छोड़ो, यहाँ से जाएंगे ताजमहल देखने के लिए आगरा, उसमें भी प्लानिंग। लेकिन हम कभी भी मर सकते हैं, कभी भी शरीर छूट सकता है, उसकी कोई प्लानिंग। युधिष्ठिर महाराज कहते हैं निधनम पश्यन अपि न पश्यति। दूसरों के निधन कार्यक्रमों में आकर हम शोक व्यक्त करते हैं और चले जाते हैं, सीखते कुछ भी नहीं कि कल हम भी मरेंगे, इस संसार को हमें छोड़ना पड़ेगा। तो यहां पर हम चर्चा करेंगे भगवान केशव ने गरुड़ को क्या ज्ञान प्रदान किया। वो कहते हैं कि जब शरीर रोगी अवस्था में हो जाता है, रोगी अवस्था में, अब इसमें यह नहीं कहा रोगी होगा तो साठ साल का होना चाहिए, रोगी पांच साल का भी हो सकता है, पंद्रह साल का भी हो सकता है। छोटे छोटे बच्चों को कैंसर है, कार्डियक पेशेंट्स है, जाते हैं हम हॉस्पिटल्स में लेक्चर देने एम्स में, वहां देखते हैं कार्डियक पेशेंट है, तीन महीने का बच्चा कार्डियक, दिल की उसको खराबी है, उसका हार्ट ट्रांसप्लांट हो रहा है। नियोनेटल कार्डियक पेशेंट, नियोनेटल बिल्कुल बच्चा। तो कभी भी रोग आपको पकड़ सकता है। जिस दिन रोग पकड़े समझो मृत्यु तैयार है। बुढ़ापा आए तो मृत्यु तैयार है, है ना। बुढ़ापा आए तो अभी आदमी बोलता है रिटायर हो गए, अभी बुढ़ापा आया। एक साल के बच्चे से पूछो how old are you, क्या कहता है? One year. कभी कोई कहता है वन ईयर यंग, जी अभी तो नया नया जवान हूं, एक एक साल का यंग, क्या कहता है? One year. और आप कहते हैं बुढ़ापे के बाद मृत्यु नजदीक है, इसका मतलब एक साल के भी बाद मृत्यु नजदीक ही है। I am one day old, एक दिन के बाद भी मृत्यु नजदीक है। Anybody can go any time and what is your preparation, तैयारी क्या है? तो कहते हैं कि शरीर पूरा क्षीण हो जाता है और जब मृत्यु आती है रोगग्रस्त होता है, कंठ अवरुद्ध हो जाता है, आंखों में पानी भर जाता है और एक व्यक्ति को एक बिच्छू काटे जितना दर्द होता है, ऐसे चालीस हजार बिच्छू एक साथ एक जगह पर एक वक्त पे डंक मारते हैं, इतना पेन होता है। तब हम जो है आत्मा वो इस शरीर से बाहर निकलती है। लोग बोलते नहीं नहीं आत्मा वात्मा कुछ नहीं होती, तो फिर हम ये क्यों बोलते हैं ये जो भाई साहब थे, ये जो बहन जी थी, ये जो माता जी थी, ये जो प्रभु जी थे, अब ये चले गए, वो तो सामने ही लेटे हैं ना, चला कौन गया? हाँ जी बोलते हैं कि नहीं, वो चल बसे, यहां से चले और कहीं जाकर, nobody is interested to know कहां बस गए जाकर के। ये बहुत ही गहनतम प्रश्न हम सबको पूछना चाहिए। If we are logically intelligent people we should ask what is our destination. Metro में कोई मिले और पूछे कहां जा रहे हैं, कह रहे पता नहीं, कहां उतरेंगे पता नहीं, कहां से बैठे थे पता नहीं।
तो क्या कहेंगे उसको? बुद्धिमान। चाहे हम इंटेलिजेंट कितने भी हो, इंजीनियर हो, डॉक्टर हो, लॉयर हो, मैनेजर हो, अगर हमको अपने बारे में ज्ञान नहीं, क्योंकि ये शरीर यहीं छूट जाने वाला है, जीनहीन होकर के, कोई लास्ट तक लेकर नहीं गया, not even a single penny, तो क्या जाने वाला है हमारे साथ? हम ऐसे ही जाएंगे, खाली हाथ आए थे खाली हाथ जाए, फिर भी बटोरने में लगे, है ना। तो आप सोचिए कि वो कह रहे हैं कि भगवान कहते हैं कि पहले मैं उसे रोग देता हूं, घुटनों का दर्द देता हूं, आंखों पे चश्मा देता हूं, सुनने की उसकी क्वालिटी छीन करता हूं, बहुत सारे नोटिस भेजता हूं फाइनल जजमेंट से पहले। जैसे कोर्ट के नोटिस आते हैं कि नहीं आए तो फिर हम भेजेंगे, नहीं आए तो हम भेजेंगे, मेरी शरण में नहीं आए तो हम भेजेंगे। बहुत नोटिस आते हैं। बाल सफेद हो गए तो डाई कर दिया, आंखें खराब हो गई तो चश्मा लगा लिया, कान में सुनने की प्रॉब्लम तो हियरिंग एड डाल दिया, घुटने में प्रॉब्लम हुई तो नी हिंज लगा दिया। लेकिन ये तो सुपरफिशियल सॉल्यूशन है, बाहरी आवरण। सच्चाई में यह है कि नोटिस आ रहा है कि आप जा रहे हैं, तरफ जा रहे हैं, डेस्टिनेशन आने वाला है फाइनल। Are you ready? क्या आप तैयार हैं? पूरी जीवन निकल जाता है व्यक्ति का सिर्फ इस संसार में इकट्ठा करने में। और कहते हैं कि जब फाइनल डेस्टिनेशन आता है तो दो यमदूत आते हैं, और दो यमदूत उस आत्मा को रिसीव करने के लिए, जैसे आप अगर नोटिस सुन के कोर्ट नहीं गए, अगर आप हमारा प्रवचन सुन के मंदिर नहीं आए, आप अपने रोगग्रस्त होकर के मंदिर नहीं गए, भगवान का नाम नहीं लिया, तो अंत काल में दो लोग आते हैं, दो इंस्पेक्टर भेजते हैं, दो पुलिस वाले आएंगे घर पे नोटिस लेकर के, चलो। तो उस आत्मा को शरीर से, हमको मतलब शरीर से निकालते हैं, शरीर यहीं छूट जाता है और हमको लेकर के चला जाता है। तो जब हमारा चलना प्रारंभ होता है तो कहते हैं हम निकलते कहां से हैं। जैसे कार में आप जा रहे हो तो कार के अंदर गेट होता है, कौन से गेट से उतरते हैं आप? कौन से गेट से उतरते हैं? कभी लेफ्ट साइड से, कभी राइट साइड से, कभी पीछे वाले से, कभी डिग्गी से निकलते कई लोग। डिग्गी से निकलते वो बिल्कुल जिसे कहते हैं एकदम शैतान दिमाग व्यक्ति। ऐसे ही हमारे सात गेट ऊपर है, दो गेट नीचे है। कौन कौन से गेट है? नौ द्वारों का पिंजरा रहता पंछी कौन? इसमें कौन पंछी रहता है? आत्मा। नौ द्वार है हमारे, दो आंखें, दो कान, दो नथुने, एक मुख और दो जनेन्द्रियां। यहां से निकलती आत्मा, या तो जब यहां से निकलती तो आंखें बाहर आ जाती। कहते पिताजी की आंखें बाहर आ गई थी, मतलब इस गेट से पिताजी गाड़ी को छोड़ के उतर गए। ये गाड़ी है ना, बॉडी, यंत्र आरूढ़ी माया, इस यंत्र पे आरूढ़ होकर आत्मा घूम रही है। ब्रह्म्या सर्वभूतानि, सारी जगत में घूम रही है इस यंत्र पे आरूढ़ होकर। यहां से निकलेगी, या तो किसी का नाक से मल बाहर आ जाता है, म्यूकस बाहर आता है मरते वक्त, और यहां से बाहर। तो ये मतलब नाक से आत्मा निकल गई। कान से मैल आ जाता है तो कान से, मुख से निकलती है, जीभ बाहर आ जाती है, ऐसे हो जाता है तो मुख से निकल गई। और किसी ने इतना भयभीत हो जाता है यम के दूत को देख करके, वो शरीर छोड़ने से पहले आ जाते हैं, दो दिन पहले कह चलिए रेडी, ये ये नोटिस है आपका। तो देखकर इतना हैरान होता है, इतने ऊंचे ऊंचे इतने खतरनाक व्यक्ति, लोगों को लगता है इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल, ऐसा थोड़ी होता है। क्योंकि हम बहुत हॉलीवुड बॉलीवुड पिक्चर देखते हैं ना, इसलिए हमको अब भगवान पे, शास्त्रों पे भरोसा आना बंद हो गया है। पर गरुड़ पुराण स्वयं भगवान के अवतार वेदव्यास द्वारा रचित वर्णन करता है, यम के दो दूत आते हैं और उसको रस्सी से खींचते हैं, चलिए आपकी यात्रा प्रारंभ। यात्रा भी कोई छोटी मोटी नहीं होती है, बहुत बड़ी यात्रा है। तो कई लोग पूछते हैं कितने दिन तक आत्मा उसी स्थान पर रहती है, तो मैंने विस्तृत जानकारी इसमें उपलब्ध करी आप लोगों को सुनाने के लिए। क्यों पर्यंत के ज्ञान के बारे में हम अज्ञानी हैं, तो उसका वर्णन इसमें गरुड़ पुराण में है। तो हमारे शरीर में तीन प्रकार का शरीर रहता है। ऊपर हमारा पंच तत्वों का शरीर है, भूमि, गगन, वायु, अग्नि, नीर, पांच चीजों का बना स्थूल शरीर। इसके नीचे रहता है एक छोटा शरीर जिसको कहते हैं सूक्ष्म शरीर। उसमें तीन चीजें रहती हैं, मन, बुद्धि, अहंकार। उसके अंदर एक और शरीर होता है जिसको कहते हैं सत चित आनंद आत्मा। स्थूल शरीर को यहाँ आपके क्रिमिनेशन के लिए, अंतिम संस्कार के लिए छोड़ देते हैं। सूक्ष्म शरीर को आत्मा के साथ में, मतलब आपको निकाल करके ले जाते हैं। शरीर तो आपका खाली यंत्र है, जैसे मेरा कुर्ता, ये तो मैंने धारण किया है, अगर मैं कुर्ता उतार के चला जाऊं तो ये नहीं कह सकते अरे तो यहीं रह गए, चले गए ना, कुर्ता उछाल गए। ऐसे ही वासांसि जीर्णानि यथा विहाय, जैसे ही पुराना हो जाता है शरीर, आत्मा छोड़ करके दूसरे शरीर में प्रवेश कर जाती है। तो जो लोग सकर्म करते हैं, अच्छा कर्म, उन लोगों के साथ क्या होता है? जो लोग विकर्म करते हैं उन लोगों के साथ क्या होता है? और जो लोग भक्ति करते हैं, अकर्म, हर एक चीज भगवान को जोड़कर करते हैं, उनके साथ क्या होता है, वो चर्चा करते हैं। कहते हैं कि जब स्थूल शरीर को छोड़ करके सूक्ष्म शरीर और आत्मा को यम के दूत निकाल के ले जाते हैं, तो वहां पर वो कहता है मैं अपने परिवार के साथ रहना चाहता हूं, क्योंकि अभी उसको ट्रेवलिंग के लिए तो एक गाड़ी चाहिए। उस शरीर को कहते हैं अतिवाहक शरीर, या फिर कहते हैं उसको यातना शरीर। क्या कहते हैं? या फिर अतिवाहक। अतिवाहक मतलब तेज गति से चलने वाला वाहन। अतिवाहक शरीर को प्राप्त करते हैं, लेकिन वो प्राप्त कैसे होता है? अगर अच्छा पुत्र हो। अगर घर में पुत्र अच्छा ना हो, पू नामक नर्क से तारने वाला पुत्र होता है, मतलब जो पू नामक नरका त्रायते इति पुत्रा, जो पू नामक नर्क से नहीं तार सकता वो होता है लड़का, जो कि माँ बाप के लड़ने के बाद लड़ाई करता है कि मेरा बट मेरे को पैसा दो, मेरे को पैसा दो। जो कहता है बेटा, जो कहता है बंटवारा करो, बंटवारा करो।
वो बंटवारा करता है वो होता है बेटा, जो लड़ाई करता है वो होता है लड़का, लेकिन जो पू नामक नरक से तारता है वो होता है पुत्र। बहुत ही कम घरों में पुत्र हैं, सभी घर में लड़के हैं या फिर बेटे हैं, पुत्र नहीं है। दस दिन तक आत्मा वहीं रहती है, टेन डेज। लोगों को लगता है चौथे में उठाला करके अपने अपने काम पे चले गए, बाबूजी घर में बैठे हुए, करे अरे कोई खाना ही नहीं दे रहा, सब अपने अपने ऑफिस में बिजी हो गए। दस दिन तक आत्मा उसी स्थान पर रहती है कि मुझे भोजन दो। हर रोज एक एक पिंड दान दिया जाता है। पहले दिन के पिंड से उसको यातना शरीर का सिर प्राप्त होता है, सिर। दूसरे दिन के पिंड से उसको गर्दन और कंधे प्राप्त होते हैं। तीसरे दिन के पिंड से उसको हृदय प्राप्त होता है। चौथे दिन के पिंड से पीठ प्राप्त होती है। पांचवें दिन के पिंड दान से उसको धुनी प्राप्त होती है, नीचे का हिस्सा। और छठे दिन के पिंड से उसको जो है नीचे का कूला प्राप्त होता है, पेल्विक गिर्डल। सातवें दिन से जांघ प्राप्त होती है, थाइज। आठवें दिन में घुटने, नौवें दिन में पूरा टांग। तो नौ दिन में जब पूरा शरीर बना तब दसवें दिन में यात्रा प्रारंभ होती है। लेकिन दसवें दिन वो जाती नहीं है, दसवें दिन होती है शुद्धि, इसलिए दस दिन तक दिया जलता है और शुद्धि होती है। दसवें दिन के बाद ग्यारहवें दिन उनके घर में ग्यारहवां या फिर तेरहवां बनाया जाता है। जिस दिन प्रीति भोज होता है, सभी ब्राह्मण भोज होता है, ब्राह्मण को खिलाते हैं, लोगों को इन्फॉर्म करते हैं, उस दिन उसकी यात्रा प्रारंभ होती है तेरहवें दिन से, वरना तेरह दिन तक आत्मा उसी स्थान पे, थर्टीन डेज। जिसने चौथा किया उसके पिताजी घर में ही और वो अपने ऑफिस में है। उसने लगा शरीर जला दिया, अपने शरीर तो जलाया ना, अंतिम संस्कार किया, परंतु पिताजी का क्या, जो एक शाश्वत आत्मा थे, और आत्मा कभी नहीं मरती है। नैनम छंदंती शस्त्राणि नैनम दहति पावका, न चैनम कलोदंती अपे नैनम शोषति मारुतः। न जला सकते हो, न काट सकते हो, न भिगो सकते हो, न सुखा सकते हो। वो शाश्वत आत्मा वहीं विराजमान है उसी घर में। अब उसकी यात्रा प्रारंभ हुई, क्योंकि घर में पुत्र नहीं था, तो बताते हैं इस पृथ्वी से यमलोक की दूरी है छियासी हजार योजन। कितनी? छियासी हजार योजन। एक योजन में साढ़े सात मील होते हैं और एक मील में एक पॉइंट छह किलोमीटर। तो छियासी हजार योजन कितना हुआ? दस लाख बत्तीस हजार किलोमीटर, मतलब साढ़े दस लाख किलोमीटर अप्रोक्सीमेटली। साढ़े दस लाख किलोमीटर चलना है, कैसे? पैदल। हर रोज आत्मा दो सौ सैतालीस योजन यात्रा प्राप्ति पूर्ण करती है। दो सौ सैंतालीस, दो सौ सैंतालीस योजन मतलब तीन हजार किलोमीटर। अभी बोले दो किलोमीटर वॉक करो डॉक्टर तो चलते नहीं, फिर ऐसी गति मिलती है सूक्ष्म शरीर की कि तीन तीन हजार किलोमीटर रोज ट्रेवल नहीं करेंगे तो यम लोक तक भी नहीं पहुंच पाएंगे।
तो गरुड़ पुराण वर्णन कर रहा है, विस्तृत वर्णन कि किस प्रकार से आत्मा चलती है। पूरा यहां से यमलोक तक जाने में तीन सौ अड़तालीस दिन लगते हैं, मतलब पूरा वर्ष। मतलब जैसे आज का दिन है, ये बहुत ही मुख्य है क्योंकि अभी आखिरी स्टेशन प्राप्त हुआ और अब वो यमलोक को पहुंचेगी आत्मा। लेकिन ऐसा किसके साथ है? जो भगवान का भजन नहीं करता। जो भगवान का भजन करते हैं, हर चीज भगवान को अर्पित करते हैं, उन लोगों के साथ ऐसा नहीं होता। उनके साथ गरुड़ का विमान आता है, दो विष्णु दूत आते हैं और कहते हैं चलिए विमान पे बैठिए। वो एकदम गो एयरवेज उसके साथ चला जाता है, है ना। एयरवेज में बैठ करके इंटरनेशनल एयरप्लेन जा रहा है सीधा बिना किसी प्रॉब्लम के। लेकिन जिसका एरोप्लेन तभी आएगा जब उस एरोप्लेन का टिकट आपने खर्च किया होगा। वो टिकट क्या है? भगवान का नाम जप। भगवान के यमलोक को बोलते हैं संयमणी। क्या बोलते हैं? संयमणी। संयमणी लोक। संयमणी पृथ्वी से ऊपर का लोक है, जिसे भूवर लोक भी बोलते हैं। भूलोक, भूवर लोक, उसके ऊपर है स्वर्ग लोक, उसके ऊपर जनलोक, तपलोक, महालोक, सत्यलोक, ब्रह्मलोक आता है। सत्यलोक ब्रह्मलोक एक ही है। तो इस तरह से सात लोक ऊपर है और सात लोक नीचे। नीचे कौन से हैं? तल वितल, अतल वितल, सूतल, तलातल, महातल, पाताल, रसातल। फिर नीचे गर्भोदक सागर आता है। ये सारी कॉस्मिक क्रिएशन इसलिए नहीं मालूम आप लोगों को क्योंकि आप पढ़ते नहीं हैं। आप पढ़ेंगे तो सब मालूम होगा। मैथमेटिक्स नहीं पढ़ेंगे तो टू प्लस टू फोर मालूम ही नहीं पड़ेगा किसी, पढ़ेंगे तो मालूम पड़ेगा। तो जब ये आत्मा यमलोक पहुंचती है संयमणि, तो जो लोग पुण्य लोग हैं उनको जाने के लिए रोज रोज तीन हजार किलोमीटर यात्रा चलती है। इसमें सोलह स्टेशन आते हैं। यहां से जाएंगे बॉम्बे तो स्टेशन तो आएंगे, अमेरिका जाएंगे तो फ्लाइट बीच में कई जगह रुकेगी। आत्मा को दो यमदूत तब ले जाते हैं तो सोलह स्थानों पे वो आत्मा रुकती है, सिक्सटीन जगह। सारे स्टेशन का नाम भी बताए गए हैं। पहला स्टेशन है यमपुर, यम्यपुर। वहां पर पुष्पभद्रा नाम की नदी बहती है और वहां पर एक वट वृक्ष है। अगर इस व्यक्ति ने कभी भगवान का नाम जप नहीं किया, इस व्यक्ति ने कभी जप किया लेकिन बहुत अपराध किया, वैष्णवों के साथ बहुत अपराध किया और इसने अपना वैष्णविज्म खो दिया, भक्ति खो दी अपनी सारी। भगवान इसको भक्त नहीं मानते। भगवान कहते हैं जो भक्त का अनादर करता है वो मेरा भक्त नहीं है। तो जो भक्त नहीं है उसके साथ फिर यही होना है सेम। यम्यपुर, यम्यपुर में जाएगा, वहां पर दस सूरज होते हैं, एक सूरज नहीं। हर सूरज का टेम्परेचर पचास डिग्री सेल्सियस, और इतनी गर्मी होती है, ऐसी गर्मी में गर्म बालू पे चलना पड़ता है, मतलब रेत भी गर्म होती है। और अगर स्पीड स्लो किया तो पीछे वाले लोग हंटर मारते दोनों, कहते तेज चलो, तुम्हारे पास तो एक ही सफर है, हमें रोज रोज करना होता है, हमें टाइम पूरा करना है।
है ना। और फिर वहां पर पेड़ की छाया उसको मिलती है जिसने पुण्य किए हो, जिसने पाप किए हो उसको पेड़ भी नहीं मिलते। जिसके पुत्र हो वो दान में चप्पल आदि दान करते हैं तो उनको वहां चप्पलें मिलती हैं। जो कपड़े आदि दान करते हैं उनको कपड़े मिलते हैं। जो लोग कुछ भी दान नहीं करते, न भगवान के लिए, भगवान के मंदिर के लिए कुछ भी दान नहीं करते, उनके पूर्वज पितृ पैदल पैदल रेत में चलते हैं और उनको बहुत पिटाई होती है वहां पे। वो देखते हैं पुण्य कर्म वाला तो छाव छाव में जा रहा है और मेरी गाड़ी एकदम ऐसे जा रही है, लोकल ट्रेन, सौ लोग बैठे हुए हैं साथ में और बोल रहे थोड़ा जगह दो ना। और वो जो जा रहा है पुण्य वाला, जिसने दान बहुत दिया, दानी व्यक्ति था, वो जा रहा है पूरा अच्छे से एक्सप्रेस ट्रेन में, सेकंड ए सी के डिपार्टमेंट में, ए सी ठंडक में जा रहा है एकदम। उसे चप्पल की आवश्यकता नहीं है, उसने बहुत दान दे दिया ना, इसलिए चप्पल दो ना दो कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जिसने दान भी नहीं दिया, बड़ा कंजूस था, मैं दान नहीं दूंगा, मंदिर को कुछ नहीं करूंगा, ये करूंगा वो करूंगा, किसी के साथ अच्छा नहीं करूंगा, गाय को खाना नहीं दूंगा, बस मेरा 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 मेरा, वो व्यक्ति ऐसे जा रहा है पैदल पैदल। ऊपर से संस्कार भी नहीं दिए, मॉरल वैल्यूज अपने बच्चों को पीछे कि बेटा जब मैं चला जाऊं तो क्या करना चाहिए, ये ज्ञान सुनते नहीं है लोग। बहुत ही जरूरी है, जितना इंजीनियरिंग जरूरी है, जितना एस्ट्रोलॉजी जरूरी है, जितना एस्ट्रोनॉमी जरूरी है, the same importance is life after death, मरने के बाद क्या। और फिर जो लोग श्राद्ध नहीं करते उनको खाना भी नहीं मिलता, पितरों को भूखे जाना पड़ता है। तो जब पितृ के लिए भोजन बनाते हैं घर में और बोलते हैं आज श्राद्ध है, श्राद्ध देंगे श्रद्धा पूर्वक, फेथफुली, तो वो खाना देने पर, वो प्रसाद देने पर क्या होता है, उसका दो भाग उनको मिलता है, जो अतिवाहक शरीर है, शरीर की पुष्टि के लिए, उसका एक चौथाई भाग आत्मा को मिलता है और एक चौथाई भाग यमदूतों को मिलता है। लेकिन अगर किसी बच्चे ने भोग ही नहीं लगाया, प्रसाद ही नहीं निकाला श्राद्ध के दिन, तो क्या होगा? शरीर क्षीण हो जाएगा जो मिला है अतिवाहक, आत्मा भी भूखी और यमदूत भूखे होते हैं तो वो और मारते, कहते तेरे कारण हम भी भूखे हैं। तू तो खाया नहीं, साथ में तूने संस्कार नहीं दिया अपने बच्चों को, कभी मंदिर नहीं लेके गया, पिटाई ले, है ना। तीन सौ अड़तालीस दिन तक ये पिटाई जारी रहेगी। और सोलह स्टेशन है, यम्यपुर, उसके बाद आता है समयपुर, फिर आता है शौरीपुर, फिर आता है गंधर्वपुर, फिर आता है शाले शालिग्रामपुर। शालिग्राम जो है पुल, वहां पर पत्थरों की वर्षा होती है। ये अलग अलग बड़े भयानक है, जितना जितना आगे स्टेशन बढ़ेगा भयानक स्टेशन है। हाँ, शैलपुर में बहुत ही ज्यादा वर्षा होगी पत्थरों की, शैलग्रामपुर। फिर होता है कोरंचपुर, क्रूरपुर। क्रूरपुर में बहुत क्रूरता से बड़े बड़े लाल लाल आंखों में लोग देखेंगे, डराएंगे आपको, क्रूरपुर। विचित्रपुर आएगा, एकदम विचित्रपुर। फिर ब्रह्मपुर, दुखपुर। दुखपुर में बहुत दुख मिलने वाले हैं, जैसे इस संसार में मिल रहे हैं। नानक क्रंदपुर, सुप्तपुर, रुद्रपुर, पर्यावर्षणपुर। उसके बाद आ, बताते हैं शीत धायपुर। शीत मतलब इतनी ठंडा पड़ेगी, minus forty degree Celsius temperature, और इधर कोई दान नहीं दे रहा, आपका बच्चा कपड़ा वपड़ा कुछ दिया नहीं तो बेचारा ठंड में चला जा रहा है। शीत ढायपुर, शीत ढाती है।
और लास्ट में आता है बहुभीतिपुर, ये आखिरी स्टेशन ग्यारहवें महीने में मिलता है। तो एक साल तीन सौ तीन सौ अड़तालीस दिन में आत्मा ये सोलह स्टेशन कवर करती है। और हर दिन स्टेशन पे जब वो पहुंचता है उसको कुछ ना कुछ श्राद्ध का भोजन चाहिए होता है, लेकिन परिवार के लोगों को संस्कार नहीं है, ज्ञान नहीं है, अज्ञानी लोग क्या देंगे। तो इस तरह से कोई नाम जप नहीं किया तो उसके जीवन में इस तरह से उसको सफर करना पड़ेगा, भयानक सफर है ना। ग्यारहवें ग्यारहवें महीने में ये आत्मा पहुंचती है, इसीलिए श्राद्ध कर्म आखिरी दिन किया जाता है, नॉट बारहवें महीने में, ग्यारहवें महीने में। क्यों करते हैं? इसलिए करते हैं क्योंकि बारहवें महीने में वो पहुंच जाएगी यमलोक पे, तब होगा डिसीजन उसका क्या करना है क्या नहीं करना है। जो लोग एंड में पहुंचेंगे उन लोगों के बारे में बताया गया है कि वहां यमराज के लोक में पहुंचकर उनको सबसे पहले मिलना पड़ेगा वहां के जो हेड होते हैं यमराज के गेट पर संयमणी स्थान में, और उनका जो ऑफिस है वो चवालीस योजन का है, चौवालीस योजन मतलब तीन सौ तीस मील का ऑफिस। आपका ऑफिस कितना बड़ा है? तीन सौ तीस मील का ऑफिस यमराज का है। यमराज के ऑफिस में आपको खड़ा कर देंगे, दो डोर कीपर होते हैं, दो गेट कीपर। वो कहेंगे जब लेक्चर चल रहा था तुम सो रहे थे या लेक्चर चल रहा था तुम श्रवण कर रहे थे। जो सो रहे थे उन लोगों को बोलेंगे, उनका नाम है श्रवण और श्रवणी। यमराज के जो गेट कीपर है उनका नाम है क्या? श्रवण और श्रवणी। माताओं को श्रवणी चेक करती है, जैसे होता है ना जब जाए आप टी टी टी, तो माताओं को एयरपोर्ट पे माता चेक करेंगी, प्रभु को प्रभु चेक करेंगे। श्रवण को, पुरुष को श्रवण, स्त्री को श्रवणी। श्रवणी लोग कहेंगे आओ इधर चेक कराओ। श्रवण जो है बहुत पावरफुल है, कोई छोटा मोटा नहीं। यमराज का वैष्णव है, बहुत महान यमराज, उनका एक गेट कीपर है। जैसे जय विजय भगवान विष्णु के द्वारपाल है, पुण्यशील और सुशील भगवान के द्वारपाल है, सिमिलरली यमराज के द्वारपाल है श्रवण और श्रवणी। श्रवण कहता है कि मैं जानता हूं तुमने क्या क्या सुना और क्या क्या किया, क्योंकि उसकी सुनने की शक्ति बहुत है। जैसे अभी यहाँ जितने लोग बैठे हैं उधर डिटेल जा रही है पूरी पूरी कि सारे लोग इस समय कथा श्रवण कर रहे हैं, तो आपका खाता जितना नेगेटिव है पॉजिटिव में ट्रांसफर हो रहा है। जैसे बैटरी चार्ज होती है तो एकदम से वो भरने लगता है, सेम अभी भर रहा है आपका। और जो लोग सो जाएंगे बीच में तो श्रवण को मालूम पड़ेगा किसने श्रवण नहीं किया, तो वो उधर नेगेटिव कर देगा खाता। तो जिसको नींद आ रही है वो खड़ा हो जाए और पीछे जाकर सुन ले, लेकिन सुने जरूर। श्रवण और श्रवणी दो। श्रवणी और भी एक्सपर्ट है, वो जानती है आपके मन में क्या चल रहा है। कोई सोच रहा होगा क्या फालतू बोल रहे हैं, इतना बोल रहे हैं, हमें बुला लिया, हम तो प्रसाद के लिए आए थे, शोक व्यक्त करने आए थे। इसका किसी के मन में ऐसा चलेगा तो क्या होगा?
क्या होगा? श्रवणी को मालूम पड़ जाता है सारा कुछ। श्रवणी जानती है इनके मन में क्या है, और फिर उसका नेगेटिव बैलेंस चालू हो जाता है। तो श्रवण और श्रवणी ये दोनों जाकर के तीन सौ तीस माइल के जो बड़ा ऑफिस है उसमें बहुत सारी हार्ड डिस्क है। आपके जीवन पर्यंत पिछली बार आत्मा ने क्या क्या किया और आगे क्या क्या मिलने वाला है, वो सारा बही खाता बहुत सारी हार्ड डिस्क में या सॉफ्टवेयर्स में रखा हुआ है। वो सीधा जाकर चिप लगाते हैं। कौन से चिप? Bio chip. Garuda Purana में अभी एक लेटेस्ट गरुड़ पुराण आया है, उसमें लिखा है बायो चिप। लेकिन बायो चिप बोला तो बायोलॉजिकल चिप मतलब हमारे आत्मा में ये परमात्मा साथ में है। सी सी टी वी कहते हैं ऊपर वाला सब देख रहा है। सी सी टी वी ने अभी ऐड उठाया है, ऊपर वाला सब देख रहा है। एक्चुअली वो इधर बैठ के देख रहा है, अंदर बैठ के। आपके मन में क्या चल रहा है वो भी सारा श्रवणी को मालूम है, और आप क्या सोच रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या सुन रहे हैं, वो श्रवण को मालूम है। दोनों ले जाते हैं, लेकिन अभी वो यमराज के पास डायरेक्ट नहीं ले जाएंगे। यमराज तक जाने के लिए बीच में एक पर्सनल असिस्टेंट है यमराज का, उसका नाम क्या है? हा? चित्रगुप्त। चंद्रगुप्त नहीं, चंद्रगुप्त मौर्य थे, चित्रगुप्त। तो चित्रगुप्त ने भी अपना एक सेक्रेटरी रखा हुआ है, क्योंकि इतना काम है ना। लोग बोलते हैं प्रशांत मुकुंद प्रभु आप तो इतनी सेवा ले रहे हो, आप एक सेक्रेटरी रख लो, ऐसे बोलते हैं लोग, है ना। उस सेवा सेक्रेटरी कौन रखता है? जिसका बहुत सेवा हो, बहुत सारा काम। यमराज के पास बहुत काम है, उन्होंने बहुत सारे रखे हैं, चित्रगुप्त कई सारे, लेकिन चित्रगुप्त के पास भी बहुत काम। तो उसने एक सेक्रेटरी रखा है, उसका नाम जो है बताया कस्त्या, हाँ वो उनका नाम है। और वो क्या करते हैं, वो सारा डिटेल बताते हैं कि चलो चलो इनका बायोचिप लैपटॉप में लगाओ, डेटा खोलो, एम I S report check करो, कितना पुण्य किया कितना पाप किया, एक्सप्रेस ट्रेन से आया है, मालगाड़ी से आया है, पैदल चल के आया है, पिटता हुआ आया है, लाल लाल मुंह है, कैसा हालत है इसकी। वहां पे चार डोर होते हैं, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, उत्तर। वो सारा जैसे ही डिटेल डालेंगे पता चल जाएगा। भगवान का नाम होता था तो नींद आती थी, पार्टी होती थी तो खुल जाती थी, खाने में भोग आता था तो नहीं खाते थे, नॉन वेज आता था तो कूद कूद के खाते थे, सारा डिटेल आता उसमें। और फिर वो नीचे ऑडिटर बैलेंस शीट में नीचे बैलेंस तो कलर आता है, रेड कलर आया तो नरक, ग्रीन कलर आया तो ग्रीन पास हो गया तो स्वर्ग, और अगर कोई कलर नहीं आया तो वैकुंठ धाम। कलर ही नहीं आया ना उसका। लेकिन जो वैकुंठ धाम जाता है उसको एक वर्ष भी नहीं लगता, वो तो तुरंत पहुंचता है ना। एरोप्लेन से जा रहा है ना, ये तो पैदल पैदल जा रहा है, वो एरोप्लेन से पहले ही पहुंच जाता है तुरंत। अब वहां पर जो चित्रगुप्त है उसको मालूम पड़ता है कि ये व्यक्ति जो है पापी है, ढोंग तो किया इसने, बड़ा अच्छा व्यक्ति बनेगा, बहुत एग्जीक्यूटिव था, ब्लेजर टाई सूट पहन के ऑफिस जाता था, पर भगवान के प्रति कोई शरण नहीं थी इसके। उस व्यक्ति को देखते ही वो ऐसे बोलता है, हम्म आ गए, हम्म ऐसे, और गुस्सा करते हैं उसको, चल। और जो पुण्य आत्मा होता है, जिसने भगवान को नहीं भजन किया लेकिन दान दिया, थोड़ा थोड़ा अच्छा काम किया, किसी के साथ बुरा नहीं किया, ऐसे आदमी को कहते हैं नमस्कार बैठिए।
और जो होता है भक्त, जिसने पूरा जीवन भगवान का नाम जप किया हो, वो तो एरोप्लेन से उतरा है तो उसको एक स्पेशल सिक्योरिटी मिलती है। स्पेशल सिक्योरिटी में उसको कहते हैं, वो खुद दंडवत प्रणाम करते हैं, ओह आप आइए आइए, पहले इन्फॉर्मेशन था आपका कि आप तो दूसरे गेट से जा रहे हैं ना, पूर्व द्वार से, आप तो ऊपर वाले हैं ना, इधर इधर का डिसीजन आपका नहीं, आप जाए। तो बेचारा पूरा एकदम बाईपास करता हुआ स्पेशल एंट्री से चला जाता है। लेकिन जो भगवान का नाम जप नहीं करता या जप करते वक्त सो जाता है या फिर भक्ति करते में अपराध करता है, वैष्णव अपराध, वो सब का डिसीजन अभी चालू है। वो डिसीजन कैसे देंगे कि उनका बायोचिप लगा करके यमराज के सामने ले जाएंगे। और यमराज जो है वो छोटे मोटे व्यक्ति नहीं है। यमराज की हाइट बताइए तीन योजन, मतलब चौबीस मील की लंबाई है उनकी। और पर्वत के जैसे काले वाहन, खतरनाक बैल उनका वाहन, हाथ में दंड देने के लिए एक दंड है, और एक साथ में मृत्युपाश बांधने के लिए हंटर जैसे मृत्युपाश, और एक है यमदंड दंडित करने के लिए। और उनके वस्त्र है पीले रंग के वस्त्र, कुछ काले काले कुछ पीले पीले, आंखें लाल लाल रंग की हैं, विकराल स्वरूप है उनका। उनके सामने ले जाते हैं और जैसे ही वो देखते हैं ये पापी व्यक्ति, इसने कभी भगवान के मंदिर में नहीं गया, बड़ा ही नास्तिक था, एथिस्ट काइंड ऑफ पर्सनैलिटी। तो जैसे अभी पूछते भी नहीं कौन हो, पहले एक मृत्यु पाश मारते हैं उसको खींच करके, दौड़ ऐसे धार से हंटर मारते हैं। बेचारा लगता है उसको, कहता है यार प्रोग्राम में आया था, इस्कॉन वाले आए थे, बताया भी था, मैंने उस टाइम क्यों नहीं माना उनकी बात, मुझे बड़ा फेक लग रहा था उस टाइम। तो वो बेचारे लगता है वो क्या कर सकते हैं, तो सिस्टम is system. तो those who are devotees, actually Yamraj भी उनको खड़े होकर दंडवत करते हैं, कहते हैं, और उसको भय भी नहीं होता। डिवोटी को लगेगा ओह कितने महान वैष्णव हैं, आप तो बारह महाजनों में से एक हैं। वो कहेंगे हाँ हाँ आप भी कोई महान भक्तों में कम नहीं है, चलिए वैकुंठ चलिए, आप वैकुंठ चलिए। तो यमराज उनको वैकुंठ की तरफ, उनको वो भगवान जैसे दिखेंगे, देवता जैसे लगेंगे, लेकिन एक व्यक्ति जिसने पुण्य और पाप में अटका रहा उसको वो दंड देने वाले खतरनाक लगेंगे। वही एक डबल रूप। जैसे एक जेलर है, उसको जब ऑफिस जाता है तो कैदियों को बड़ा डर लगता है, लेकिन जब वो घर आता है तो बच्चे पापा पापा करके चढ़ जाते हैं। वही जेलर एक के लिए दंड देने वाला है और एक के लिए प्रियजन है। तो ये देखना पड़ेगा आपने जीवन में अपना प्रिय बनाया उनको, वैष्णव माना उनको, या उनको खाली यमराज को एक गंदा कैरेक्टर माना। तो इस तरह से आत्मा चलती है। अभी लोग पूछते हैं कि श्राद्ध करने का फायदा क्या, जैसे आज यहाँ पर किया किया नहीं किया क्या फर्क पड़ता है। श्राद्ध में गाय दान, श्रील प्रभुपाद इस्कॉन के फाउंडर आचार्य थे, उनके पिताजी ने अपना शरीर त्यागने से पहले अपने पुत्र अभय चरण को बुलाया और कहा कि हमारे घर में जो गाय हैं उनको आप गौड़िया मठ में दान दे दो। तो इसका मतलब प्रभुपाद लीलामृत में भी बताते हैं कि दान देना, गाय दान देना, ये एक नैतिक कर्म है, हर एक व्यक्ति को करना चाहिए, मंदिर कार्य में दान देना। तो लोग पूछते हैं कि हमारा दिया हुआ श्राद्ध, हमने खाना लगाया, वो कैसे हमारे पितृ तक पहुंचेगा?
तो आप जो ईमेल लिखते हैं अपने घर में बैठ के, वो कैसे अमेरिका पहुंच जाता है? आप व्हाट्सएप में मैसेज भेजते हैं, वो कैसे पहुंचता है? तो तीन प्रकार की चीजें बताई हैं, अग्नि, शात, विश्वदेव, वरुण देव, ये सारे देवता हेल्प करते हैं, पानी के द्वारा, अग्नि के द्वारा और वायु के द्वारा। ये सारे खाने को ले जाते हैं सूक्ष्म रूप में। जैसे फोन पे बात करते हैं तो ट्रांसेंडेंटल वाइब्रेशन के थ्रू बातचीत होती है, ऐसे ही जो ये वाइब्रेशन से बात हो रही है, भगवान से बातचीत करनी हो तो वाइब्रेशन कौन सी होती है? हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम। फिर यहाँ पर डिसीजन होता है कि तुमने अच्छे काम किए हैं तो तुमको देवता बना के स्वर्ग ले जाएंगे, तुमने बुरे काम किए हैं तुमको नर्क ले जाएंगे, तुम भक्ति किए हैं तो तुमको कहाँ जाएंगे? वैकुंठ धाम। लेकिन जो व्यक्ति का डिसीजन पेंडिंग चला जाता है, बैलेंस शीट जो है बैलेंस में आ जाती है, इधर भी नहीं इधर भी नहीं उधर भी नहीं, किधर? तो कहते हैं तुम पितृलोक में वेट करो। तो एक लोक है उसका नाम है पितृलोक, और पितृलोक में कई कई जन्मों तक पितृ वेट करते हैं, क्योंकि पुत्र जो है वो भक्त नहीं है। प्रहलाद महाराज का जब जन्म हुआ, जिनका फोटोग्राफ यहाँ है, नरसिंह भगवान उनके लिए प्रकट हुए। तो उन्होंने जब भगवान की प्रार्थना करी, श्रीमद् भागवत के सप्तम स्कंद में वर्णन है, उन्होंने पूछा मेरे पिता तो राक्षस थे, उनका उद्धार कैसे होगा भगवान? तो भगवान ने कहा त्रिसप्त भी त्रिसप्त भी three into seven seven into three twenty one, जिस व्यक्ति की इक्कीस पीढ़ियां तर जाती हैं। त्रिसप्त भी पिता पूता, पिता की भी और पुत्र की भी, आने वाली और पीछे वाली, और पीछे वाली मतलब पिछले जन्म में आप जिस शरीर में थे उसके भी साथ, तो कई कई पीढ़ियां तर जाती हैं अगर एक व्यक्ति भगवान का नाम जप करता है। तो क्यों डरते हो प्रहलाद, तुम्हारे पिता हिरण्यकश्यपु तो तुमसे पहले धाम प्राप्त कर चुके हैं। त्रिसप्त भी पिता पूता, भागवत में भगवान ने स्वयं भगवान नरसिंह देव वर्णन कर रहे हैं। तो जो व्यक्ति देवता बनता है उनको जब श्राद्ध देते हैं, अभी वो पितृलोक में तो नहीं है, उनको कैसे मिलेगा? देवताओं को अमृत के रूप में अपने पुत्र परिजन के द्वारा श्राद्ध प्राप्त होता है। जो लोग पशु बनते हैं, नरकों में प्रताड़ित होकर के पशु बन जाते हैं, उनको घास के रूप में प्राप्त होता है, घास के रूप में श्राद्ध प्राप्त होता है। जो लोग पक्षी बनते हैं उनको फल के रूप में प्राप्त होता है, और जो लोग मनुष्य बनते हैं दोबारा से उनको अन्न के रूप में प्राप्त होता है। तो कैसे प्राप्त होता है? ऐसे प्राप्त होता है जैसे आप कोरियर भेजते हैं, उसको आयरमा नाम के जो पितृलोक के राजा है उनका कौआ एक उनका वाहन है, वो कौए के रूप में आते हैं और पितृपक्ष में पितृ के रूप में पितृ उस पर सवार होकर के नीचे आते हैं, कौआ रोटी खाता है और फिर ले जाकर के आयरमा नाम के राजा को देता है, राजा आपके पूर्वज को देता है। आप कहेंगे कि खाली ऐसा वर्णन गरुड़ पुराण में, यहां तक रामायण में भी इसका वर्णन है।
जब सीता राम दोनों के दोनों वन में वनवास कर रहे थे, उनको पता चला हमारे पिता दशरथ महाराज ने शरीर त्याग दिया है। तो सीता जी और रामचंद्र जी ने कहा पुष्कर तीर्थ में जाके अपने पूर्वज का क्या करना चाहिए, श्राद्ध तर्पण आदि जल अर्पण करना चाहिए। वो वहां पहुंचे तो ऋषि मुनियों को उन्होंने स्वागत किया और कहा आप हमारे घर भोजन पे आइएगा, हम श्राद्ध करना चाहते हैं। तो भक्त के रूप में, ब्राह्मण के रूप में, वैष्णव के रूप में जो इनवाइट किए जाते हैं उनके शरीर पर आरूढ़ होकर पूर्वज आते हैं। तो सीता जी और रामचंद्र जी वनवास में वनवासी वेश में थे और तभी वहां पर सात मुनि आए और सातों मुनि को भोजन देते वक्त क्या किया गया, फल कंद मूल ये चीजें चढ़ाई गई। वो खा रहे थे, सीता जी एकदम से डर के पीछे भाग गई। रामचंद्र जी ने भोजन किया, भोजन करवाया, श्राद्ध में हाथ धुलवाए और फिर दूध पिलाया। और फिर जब वापस आ रहे थे तो आते वक्त उन्होंने पूछा सीता मैया से, अरे आप क्यों भाग आई, बारे आपको रहना चाहिए था साथ में। सीता जी बोले देखिए मैं इसलिए चले आई क्योंकि आपने ध्यान से शायद देखा नहीं, वो जो ऋषि बैठे थे ना उनके शरीर में मुझे दशरथ जी के दर्शन हुए, मतलब हमारे पूर्वज उनके शरीर पर आरूढ़ होकर आए। और जब दशरथ जी को मैंने देखा तो मैं घबरा गई, मैंने सोचा वो क्या सोचेंगे, मेरी पुत्र वधु कैसी है, एक वनवासी तपस्विनी वेश में है। मैंने तो उसका विवाह किया था, सोलह अलंकारों से पूर्ण उसको रानी बना के घर लाया था, लेकिन आज की इस स्थिति में है। तो ये सोचकर उनको दुख होगा, इस दुख से उनको निवारण करने के लिए मैंने क्या किया, मैं डर के पीछे आ गई। अच्छा नहीं लगता ना। तो उन्होंने कहा कि ठीक है मैं समझ गया, भगवान राम ने। तो ऐसा पुष्टि राम लक्ष्मण सीता के समय में भी है और हम भी, हमें भी ये समझना चाहिए। लोग कहते हैं कि किस प्रकार के दान करना चाहिए। भगवत गीता के अठारहवें अध्याय में, पूर्ण अध्याय में भगवान कहते हैं यज्ञ दान तपः कर्मा ना त्याज्यम कार्यम ततः यज्ञ दानम तपश्च एवा पावनानीनाम मनीषाणाम। यज्ञ दान तपश्च एवा पावनानि मनीषाणाम। मनीषाणाम मतलब बड़े बड़े ऋषि मुनियों को भी दान, यज्ञ और तपस्या पवित्र कर देती है। इसलिए चाहे सन्यासी हो, ब्रह्मचारी हो, वानप्रस्थी हो, गृहस्थी हो, हर एक व्यक्ति को दान आदि कर्म तपस्या करनी चाहिए। पर कैसी, किसको करे? ऑर्फनेज में जाके दे दे दान, ओल्ड एज होम में दे दे। भगवान कहते हैं गीता के नौवें अध्याय में, यत् करोषि यद अश्नासि यज्जहोसि ददासि यत् यत् तपस्वेसि कौन्तेय तत् कुरुषो मदर्पणम्। हे कुंती पुत्र, यत् करोषि जो कुछ भी करते हो, यद अश्नासी जो कुछ भी खाते हो, यद जहोसी जो कुछ भी अर्पण करते हो, ददासि यत् ऐसा करो, यद तपस्वी कौन्तेय अगर कोई तपस्या भी करते हो, क्या करो तुम, तत् करोषि मद अर्पणम, वो मेरी अर्पण करो, भगवान कृष्ण के चरणों में अर्पण करो, वो सही मायने में पवित्र दान है।
आजकल लोग दान कैसा देते हैं? तमोगुणी दान। दान के साथ बहुत आसक्ति रहती है। पॉलिटिकल लीडर अपने वोट के लिए शराब पिलाते हैं, ये भी दान है, गरीबों की मदद कर रहा हूं मैं, उनको शराब दे रहा हूं, जो उनकी इच्छा है पूर्ति कर रहा हूं, पर ये तमोगुणी दान है। रजोगुणी दान कैसा होता है? दान दिया लेकिन नाम की अभिलाषा है। पंखे पे नाम लिखो, सीढ़ी पे नाम लिखो, जमीन पे नाम लिखो, मंदिर में हर जगह नाम ही नाम लिखो। बोले भगवान का नाम, बोले भगवान की क्या जरूरत है, हम तो दान दिए, हम मंदिर बनवा रहे। तो एक बार एक व्यक्ति मंदिर बनवाए, ऐसा पंखे पे अपनी दादी और माँ का नाम लिखवाए, पंखा दान दे दिए मंदिर में। तो प्रवचन दे रहे थे जैसे ये, और ऐसे हॉल में बैठे थे हम, और वहां पर तुरंत ही पुत, पिता पुत्र बच्ची सभी आ गए और आकर के गर्मी के समय जून में लेक्चर चल रहा था, पंखा बंद कर दिए। ए सी तो था नहीं, पंखा था वो भी बंद कर दिया। और मैंने कहा अरे सब भक्त परेशान हो रहे, इतनी गर्मी है। कहा माफ करिएगा प्रभु जी, ऊपर दादी का नाम बच्चे बोल रहे थे कहाँ लिखा है कहाँ लिखा है, वो दिखाना था यार। तो ये ऐसा दान रजोगुणी दान। जो दान भगवान की प्रसन्नता के लिए किया जाए, भगवान के प्रचार आदि कार्य के लिए किया जाए, उसे कहते हैं सतोगुणी दान।